कक्षा 10 अध्याय 14 सांख्यिकी। प्रश्नावली 14.2। आज हम इसका तीसरा प्रश्न कर रहे हैं। निम्नलिखित आंकड़े किसी गांव के 200 परिवारों के कुल मासिक घरेलू व्यय के बंटन को दर्शाते हैं। इन परिवारों का बहुलक मासिक व्यय ज्ञात कीजिए, साथ ही माध्य मासिक व्यय भी ज्ञात कीजिए। ये सारणी है बच्चों, इसमें लेफ्ट साइड पे आपको बताया गया है कि 1000 से 1500 रुपए खर्च करने वाले, व्यय मतलब खर्च करने वाले कितने परिवार हैं? 24। 1500 से 2000 रुपए तक खर्च करने वाले कितने परिवार हैं? 40। 2000 से 2500 तक खर्च करने वाले कितने परिवार हैं? 33। इस प्रकार से आपको यह सारणी दी गई है। आपको इसका बहुलक भी निकालना है और माध्य भी निकालना है। बच्चों, इस वीडियो में हम आपको केवल बहुलक निकालना दिखाएंगे। माध्य आप पिछली एक्सरसाइज में निकालना सीख चुके हैं, उसे आप स्वयं निकालिएगा। याद रखिए, आपको बहुलक और माध्य दोनों निकालना है। इस वीडियो में आपको केवल बहुलक दिखाया जाएगा, माध्य आप स्वयं निकालिएगा। आइए बहुलक निकालकर देखते हैं। ये हमारी सारणी है। सबसे पहले बच्चों हम देखते हैं अधिकतम बारंबारता। तो परिवारों की संख्या में देखिए सबसे ज्यादा संख्या कौन सी है? 40। इसका मतलब अधिकतम बारंबारता है 40। तो इसी से हमें बहुलक वर्ग ज्ञात हो जाएगा। जिस वर्ग में 40 आया है यानी 1500 से 2000 तक, ये हमारा बहुलक वर्ग है। इसके हिसाब से इसकी निचली सीमा है 1500, तो L आ जाएगा 1500। और बहुलक वर्ग की बारंबारता कितनी है? 40, तो F1 आएगा 40। बहुलक वर्ग से पिछले वर्ग की बारंबारता है 24, तो यानी F0 होगा 24। बहुलक वर्ग से अगले वर्ग की बारंबारता है 33, तो F2 होगा 33।
एच। वर्ग अंतराल ज्ञात करने के लिए हम किसी भी वर्ग के ऊपरी सीमा से निचली सीमा को माइनस कर सकते हैं। तो मैंने बहुलक वर्ग लिया है, 2000 में से उसकी निचली सीमा 1500 को माइनस कर देंगे तो हमें h ज्ञात होगा 500। आइए अब हम इन सभी वैल्यूज को बहुलक के सूत्र में रखकर देखते हैं। बहुलक का सूत्र आपके सामने है। L की जगह हम लिखेंगे 1500 plus F1 minus F zero. F one है 40, F0 है 24, तो ऊपर अंश आ जाएगा 40 माइनस चौबीस। नीचे है टू एफ वन यानी दो गुना चालीस minus F zero, F zero है चौबीस minus F two, F two है तैतीस, तो एफ टू की जगह हमने लिखा तैतीस गुना एच, एच है 500 के बराबर, तो एच की जगह हमने लिख दिया गुना 500। अब हम इसे हल करेंगे। देखिए बच्चों, 1500 प्लस 40 में से 24 माइनस करने पर हमें प्राप्त होगा 16, तो ऊपर हमने लिखा है 16। नीचे देखिए दो गुना चालीस होता है 80, 80 में से 24 घटाने पर हमें प्राप्त होगा 56 और 56 में से 33 घटाने पर हमें प्राप्त होगा 23। इसका अर्थ है हमारे पास नीचे हर में आ गया है 23 गुना 500। अब देखिए अगले स्टेप में हम 500 को 16 से गुना कर देंगे तो हमें प्राप्त होगा 8000। उस 8000 को जब नीचे 23 से भाग कर देंगे तो हमें प्राप्त होगा तीन सौ सैंतालीस दशमलव आठ तीन। अब अगले स्टेप में 1500 में तीन सौ सैंतालीस दशमलव आठ तीन प्लस करेंगे तो हमें प्राप्त होगा एक हजार आठ सौ सैंतालीस दशमलव आठ तीन। तो इस प्रकार से ये सारी कैलकुलेशन करने पर बहुलक प्राप्त हुआ एक हजार आठ सौ सैंतालीस दशमलव आठ तीन, यानी परिवारों का बहुलक मासिक व्यय आ गया है एक हजार आठ सौ सैंतालीस दशमलव आठ तीन रुपये। तो देखा बच्चों, हमने बहुलक का सूत्र इसका उपयोग करके इस प्रश्न में बहुलक मासिक व्यय ज्ञात किया है। आशा करता हूं यह प्रश्न आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।